Good morning SIDDHI HINDI online classes में आपका स्वागत है। आज हम नियुक्त नियुक्ति का पत्र देखेंगे। ये राधे इंडस्ट्री नियुक्ति मतलब कि व्यक्ति कंपनी की तरफ से व्यक्ति को नौकरी के मतलब इंटरव्यू लिया होगा। तो अगर एग्ज़ाम ली है तो एग्ज़ाम में पास हो गए हैं और उनको नियुक्त कर दिया, या तो उनका इंटरव्यू लिया गया था फिर उनको बोला जाता है कि आपको दो दिन बाद बोलेंगे, फिर इंटरव्यू के बाद सबका एनालिसिस किया जाता है। फिर जो जो कर्मचारी बहुत अच्छा लगता है कि भाई हाँ इसने इंटरव्यू में अच्छा अच्छा उत्तर दिया था या एग्ज़ाम में ये पास हो गया, दो तरीके से कैसे उनकी भर्ती होती है। तो दोनों भर्तियों में से जो मतलब कंपनी डिसाइड करती है कि कुछ कंपनियाँ एग्ज़ाम लेके डिसाइड कर दी करती है और कुछ कंपनियाँ इंटरव्यू लेकर डिसाइड करती है। तो जो भी वो उत्तीर्ण हो जाते हैं उन लोगों को कंपनी पर्सनली लेटर भेजती है कि भाई हाँ आप एग्ज़ाम में अच्छे मार्क्स लाए हो, पास हो गए हो, आपको हमने नियुक्त किया गया, इतना आपको पगार मिलेगा, इतनी तारीख से आपको ज्वाइन करना है, हमारी ये यह नियम है, <clears throat> एक साल के बाद आपकी स्था, उनको स्थायी रखा है कि अस्थायी वो बता दिया जाता है, फिर उनका पगार कब बढ़ेगा वो बता दिया जाता है, समय क्या है, नौकरी का जगह क्या है, उनकी पोस्ट कौन सी है, वो सब उनको बता दिया जाता है पत्र में लिखकर। फिर वो व्यक्ति और बोल देता है, बोल देते कि ये तारीख को आप ज्वाइन कर लेना, इस तारीख से आपका पगार शुरू हो जाएगा, तो वो ज्वाइन कर लेते। तो ये है भर्ती का पत्र, नियुक्त सॉरी नियुक्ति का पत्र। वो था भर्ती मतलब इंटरव्यू के लिए लोगों को बुलाना, और ये है कि पक्का कर देना कि भैया उनको पास हो गया और उनको नौकरी पे रख लिया गया। तो ये राधे इंडस्ट्री नाम की कंपनी है, उसका पता है, कम तारीख लिखी गई है यहाँ पर, तारीख खास बराबर ध्यान रखना। यहाँ पर कंपनी का ईमेल और ये है जो लिखने वाले हैं उनका। कंपनी जिस व्यक्ति को भेज रही है वो शिल्पा पटेल नाम की व्यक्ति है, उसको पत्र भेज रही है। शिल्पा का एड्रेस है। विषय ये है कि सहायक मैनेजर में उनको नियुक्त कर लिया गया है। अब आप बताओ क्या होगा। तो यहाँ पर मैंने दोनों उदाहरण दिए हैं। पहला उदाहरण हम ले लेते हैं कि जो हमारी कंपनी की ओर से, ये मार्च है ना, तो फरवरी में हमारी कंपनी की ओर से फर, 25 फरवरी 2017 के दिन एक लिखित परीक्षा ली गई थी। 200 मार्क्स की यह परीक्षा थी, इसमें आप उत्तीर्ण हुए हो, आपने बहुत अच्छे उत्तर दिए हैं, आपने वन एक, एक सौ नब्बे मार्क्स प्राप्त किए हैं। इस, इस नौकरी के लिए आप यथा योग्य सिद्ध हो गए हो, इसलिए हम आपको बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि हमने आपको नियुक्त कर लिया, आपको अभिनंदन। ये हो गया। उसके बाद कि भाई आपको हम एक साल के लिए, छः महीने के लिए आजमाइश तौर पर रखेंगे, स्थायी छः महीने के बाद अगर आपका काम अच्छा लगा तो हम स्थायी तरीके से आपको नियुक्त करेंगे, आपका पगार आठ हज़ार रुपये होगा और <clears throat> आठ हर महीने हम दस प्रतिशत पगार बढ़ाते हैं, हमारी कंपनी का ये नियम है। अगर आप छुट्टी रखोगे तो आपका पगार काट लिया जाएगा, ये हमारी कंपनी का नियम है। आपको हमें ये मार्च को लिखा है ना, तीस मार्च तक हमें उत्तर दे देना है। पहली अप्रैल से आपको नौकरी पे ज्वाइन कर लेना है। तीस मार्च तक आप हमें उत्तर दे दीजिए कि आप नौकरी पर आएँगे कि नहीं। हमारा नौकरी का समय है सुबह आठ बजे से शाम को आठ बजे तक, इस तरह से आपको नौकरी करनी रहेगी। तो आपकी प्रत्युत्तर की हम राह देखेंगे, आपको बहुत बहुत शुभकामना। और फिर कंपनी वो आपका विश्वसनीय फिर ये, और कंपनी की तरफ से पत्र लिख रहा है तो वो जो भी व्यक्ति है वो अपना पद लिखेगा, प्रशासनिक अधिकारी और राधे इंडस्ट्री नाम के व्यक्ति और डिसोजा नाम का व्यक्ति पत्र लिख रहा है, इस तरह से ये पत्र।
फिर मैंने यहाँ पर एग्ज़ाम वाला उदाहरण दिया, उसके बदले आप लिख सकते हो कि हमने 25 तारीख को आपका इंटरव्यू लिया था, उस इंटरव्यू में आप पास हो गए हो, बहुत अच्छे उत्तर मिले थे, जितने व्यक्ति इंटरव्यू में आए थे उसमें से आप सबसे अधिक आपका एक्सपीरियंस और इंटरव्यू रहा है, इसलिए आप इस नौकरी के योग्य हो, ये सिद्ध हुआ है। आपको बहुत बहुत शुभकामना और आपको बताते हुए हमें बहुत खुशी हो रही कि इस पद के लिए आप नियुक्त किए गए हो। और फिर ये कंडीशन सब बता देना कि भाई ये, या हमने आपको इतने समय के लिए पहले स्थायी नहीं किया, आजमाइश तौर पर रखेंगे, फिर आपको स्थायी करेंगे ट्रायल बेस पर, फिर ये पगार रहेगा, ये टाइमिंग रहेगा, छुट्टियों का ये काट लिया जाएगा, ये सब बता दिया जाता है, और कब से उनको ज्वाइन करना ये खास बता दिया जाता है, उनका ओहदा कौन सा है वो तो पहले ही दर्शा दिया है, इस तरह से। तो ये पत्र इस तरह से करना है। अब ये पत्र जो है वो पढ़ लेते हैं। मैनेजर की नियुक्ति के संदर्भ में पत्र है सुज्ञश्री। हमें बताते हुए आनंद होता है कि 28 फरवरी 2017 के दिन कंपनी के द्वारा सहायक मैनेजर की भर्ती हेतु ली गई। देखो ये लिखित एग्जाम है और आप साक्षात्कार, लिखित एग्जाम और साक्षात्कार साक्षात्कार में आप दोनों, ये कंपनी ने दोनों ट्राई किया है, एग्जाम भी लिया और फिर इंटरव्यू भी लिया और उसमें आप सफल हुए, आपको इस पद के लिए हमने नियुक्त कर दिया, ये आपको बहुत बहुत अभिनंदन, हमें आपको बताते बहुत खुशी हो रही, ये भी आप लिख सकते हो। आपकी नियुक्ति की शर्त है प्रारंभ एक वर्ष के तौर पर हम आपको आजमाइश तौर पर रखेंगे, आपको ट्राई करेंगे, मतलब एक वर्ष के लिए, एक वर्ष के बाद ही हम ऐसा सोच सकते हैं कि आपको आगे काम कार्य पे रखना है कि नहीं। तो इस दौरान आपका कार्य संतोषजनक रखा तो हम ना आपको स्थायी तौर पर रखते हैं। और जब भी कोई व्यक्ति स्थायी रहता है तो उसको बहुत सारे फायदे होते हैं दूसरे कंपनी के, पीएफ मिलता है, छुट्टियों छुट्टियाँ कुछ निश्चित तरह से होती है वो मिल जाती है, दिवाली का बोनस मिलता है, इस तरह से जो स्थायी होता है उनको ही मिलता है, अस्थायी तौर पर होता है उनको मिलता नहीं। आपकी नियुक्ति नौ हज़ार पाँच सौ पच्चीस तेरह हज़ार के ग्रेड की की गई, मतलब ये कि हर साल नौ हज़ार, एक साल का पगार नौ हज़ार है, फिर एवरी ईयर पाँच सौ पच्चीस रुपये बढ़ेंगे, यानी दूसरे साल उनका पगार हो जाएगा नौ हज़ार पाँच सौ पच्चीस और लास्ट में तेरह हज़ार तक फिक्स रहेगा पगार, उससे बाद में बढ़ेगा नहीं, उसके बाद कंपनी नियम तय करेगी उस हिसाब से होगा। तदुपरांत नियम अनुसार मिलने योग्य सभी भत्ते, आने जाने का ऐसा भत्ता कंपनी की तरफ से होता है। अजमाइश समय अंतराल पूर्ण होने पर छुट्टियों के लिए आप अधिकार पात्र हो। फिर छुट्टियां भी कंपनी की तरफ से महीने की एक या दो ऐसी कंपनी का नियम होता है, उस तरह से छुट्टी मिलती है, उससे पहले जो छुट्टियां होती है उनकी पगार कट हो जाती। तारीख 30 मार्च 2017 के दिन दोपहर 12 बजे तक आपको स्वीकार पत्र के साथ हमारे अधीक्षण में समक्ष उपस्थित रहना है कि भाई तीस तीस तारीख तक आपको उत्तर दे देना है कि आपका नौकरी पर काम, आपको ये नौकरी स्वीकार है या नहीं, ऐसा हमें पत्र दे देना और उपस्थित रह जाना अपने डॉक्यूमेंट के साथ। शुभकामना, आपका विश्वसनीय सैमुअल डिसोजा। इस तरह से इसने ये पत्र लिखा है, ठीक है। अब हम क्या हुआ, नियुक्ति और दो दिन उस दूसरे दिन उसका पत्र आया, तो आज एक काम करते हैं, पदोन्नति मैं अभी समझाऊंगी तो उसका पत्र नहीं करवा पाऊंगी, तो कल हम पदोन्नति तुरंत उसका पत्र कर लेंगे ताकि दोनों एक साथ रहे तो लिंक ना टूटे। ये क्या हुआ, कल मैंने ये मुद्दे बताए थे, आज मुझे वापस रिपीट करने पड़े, फिर पत्र किया। तो यहाँ पर क्या है, पदोन्नति और पत्र है वो हम कल करेंगे, फिर परसों बदली और उसका पत्र, इस तरह से रोज अपकर्ष और उसका पत्र।
तो रोज़ अलग अलग मुद्दे बदल रहे हैं, उस तरह से हम पत्र करते रहेंगे। तो तीन चार मुद्दे रह गए, फिर ये लेसन हो जाएगा पूरा। आज के लिए इतना ही।